Hello students, myself Rajendra Verma, team chemistry. मुझे उम्मीद ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आप DIAMOND TEST SERIES DTS को बहुत अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे, अपने सब्जेक्ट को अच्छे से निखार रहे होंगे इस टेस्ट सीरीज के माध्यम से। आज आपने CHEMISTRY FULL SYLLABUS का जो टेस्ट दिया है उसमें ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जो पोर्शन है वो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। करें शुरू बेटा। आपके पास क्वेश्चन है, कौन सा कथन सही है, करेक्ट स्टेटमेंट, इनमें से हमें चेक करना है। फर्स्ट स्टेटमेंट है पायरोल एनिलीन से अधिक क्षारीय है। Pyrrole is more basic than aniline. क्या ये सही है? इसको चेक कर लेते हैं। इसको अगर मैं H plus के साथ रिएक्ट करवाता हूं तो इसका प्रोटोनेशन होगा, ये प्रोटोनेशन हो गया। यहां पर ये कैसा है? एरोमेटिक, और ये बन गया आपके पास कॉन्जुगेटेड एसिड नॉन एरोमेटिक। कैसा है ये? नॉन एरोमेटिक है। तो इस पायरोल में H plus gain करने की टेंडेंसी कम होगी। पायरोल में H plus को गेन करने की टेंडेंसी क्या है? कम है, क्योंकि H plus gain करने के बाद इसकी स्टेबिलिटी क्या हो रही है? कम हो रही है। कॉन्जुगेटेड एसिड जो बन रहा है वो कैसा बन रहा है? Less stable. और हमें पता है कॉन्जुगेटेड एसिड की स्टेबिलिटी इंक्रीज होगी तो बेसिक स्ट्रेंथ ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी। जबकि अगर हम लेते हैं यहां पर एनिलीन, यहां देखें ये भी एक कॉन्जुगेटेड एसिड है। अगर मैं इन दोनों कॉन्जुगेटेड एसिड को कंपेयर करूं, इन दोनों को, तो इनमें से कौन सा कॉन्जुगेटेड एसिड लेस स्टेबल होगा बेटा? ये कॉन्जुगेटेड एसिड लेस स्टेबल होगा। जब ये कॉन्जुगेटेड एसिड लेस स्टेबल होगा तो पायरोल कैसा होगा बेटा? Less basic as compare to aniline, as compare to aniline. तो यहां लिखा है पायरोल एनिलीन से अधिक क्षारीय है, तो ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया।
Pyrrole is more basic than aniline, ये स्टेटमेंट तो गलत हो गया। पायरोल मोर बेसिक नहीं होता है, लेस बेसिक होता है। ये आपके पास एक रीजन लिखा हुआ है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है? एनिलीन पायरोल से अधिक क्षारीय है, ये मोर बेसिक है aniline, aniline more basic than pyrrole, तो ये आपका सेकंड स्टेटमेंट सही हो गया। ठीक है, इसको आप ऐसे भी देख सकते हैं, देखो ध्यान से, इसका एक रीजन तो आप ऐसे समझ सकते हैं, एक रीजन और है, इस पायरोल में जो लोन पेयर है वो डीलोकलाइज्ड है, एनिलीन का लोन पेयर भी कैसा है, डीलोकलाइज्ड है। अब पायरोल और एनिलीन दोनों को अगर हम कंपेयर करें तो डीलोकलाइजेशन इफेक्टिव किसमें है, डीलोकलाइजेशन इफेक्टिव किसमें है, पायरोल में, क्योंकि लोन पेयर एरोमेटिसिटी को मेंटेन करने में बिजी हो गया। जब लोन पेयर एरोमेटिसिटी को मेंटेन करने में बिजी होगा तो प्रोटोनेशन के लिए इजीली अवेलेबल नहीं होगा, और अगर प्रोटॉन इजीली अवेलेबल नहीं है, लेस अवेलेबल है, तो बेसिक स्ट्रेंथ क्या हो जाती है, कम हो जाती है। आप इस बेस पर भी इसको चेक कर सकते हैं। दो रीजन आप इसमें ले सकते हैं। पहला रीजन क्या है, अगर मैं प्रोटोनेशन करवाता हूं तो मुझे कॉन्जुगेटेड एसिड मिलेगा। इन कॉन्जुगेटेड एसिड की स्टेबिलिटी को कंपेयर करेंगे तो ये कॉन्जुगेटेड एसिड मोर स्टेबल होगा, ये कॉन्जुगेटेड एसिड लेस स्टेबल होगा। जब कॉन्जुगेटेड एसिड लेस स्टेबल है तो बेसिक स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। इसको आप क्या कहेंगे, लेस बेसिक। इसके रिस्पेक्ट इसको क्या कहेंगे, मोर बेसिक। एक तो ये रीजन हो गया। दूसरा, इसका लोन पेयर एरोमेटिसिटी को मेंटेन करने में बिजी है, इसलिए प्रोटोनेशन के लिए इजीली अवेलेबल नहीं होगा। ये इसमें दूसरा रीजन है। दोनों ही रीजन से आपके पास आंसर क्या आ रहा है, aniline is more basic as compare to pyrrole. ये करेक्ट स्टेटमेंट है, आंसर तो ये आ गया। अब हम देखें कि इसमें थर्ड के लिए क्या है। थर्ड आपके पास है formic acid is more acidic than trichloroacetic acid. Formic acid की बात करें बेटा, ये मैंने इसको डीप्रोटोनेट कर दिया, ये बन गया कॉन्जुगेटेड बेस। और एक आपके पास है trichloro CCl3 COOH H plus, ये भी कॉन्जुगेटेड बेस है। यहां पर आपसे एसिडिक स्ट्रेंथ पूछी हुई है। हमें पता है एसिडिक स्ट्रेंथ जो है कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी पर डिपेंड करती है। कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी इंक्रीज करेंगे, एसिडिक स्ट्रेंथ ऑटोमेटिक क्या हो जाएगी, इंक्रीज होगी। तो हमें इन दोनों की स्टेबिलिटी को कंपेयर करना है।
यहां पर जो रेजोनेंस हो रहा है वो रेजोनेंस यहां भी है, नेगेटिव चार्ज डीलोकलाइजेशन। इसमें एक्स्ट्रा क्या है बेटा, ये CCl3 कौन सा इफेक्ट लगा रहा है यहां पर, ये माइनस आई, और minus I effect anion stability को क्या करता है, इंक्रीज कर देता है। तो इसको क्या कहेंगे हम, मोर स्टेबल। कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी बढ़ी, जब कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी बढ़ेगी तो ये कैसा हो जाएगा बेटा, मोर एसिडिक। बात समझ में आया? तो जब आप फॉर्मिक एसिड और ट्राइक्लोरो एसिडिक एसिड को कंपेयर करेंगे तो ये कैसा होगा, मोर एसिडिक होगा। यहां क्या लिखा हुआ है, formic acid is more acidic, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, पहला रॉन्ग था, दूसरा राइट था। अब हम बात करें इथेनॉल और फिनॉल की। इथेनॉल को अगर मैं डीप्रोटोनेट करूंगा तो मुझे इथॉक्साइड कॉन्जुगेटेड बेस मिलेगा, और फिनॉल की बात करें तो मुझे फिनॉक्साइड कॉन्जुगेटेड बेस मिलेगा। इन दोनों कॉन्जुगेटेड बेस की स्टेबिलिटी को हमें कंपेयर करना है। यहां पर negative charge through delocalised stable हो रहा है, it means ये कॉन्जुगेटेड बेस कैसा हो गया बेटा, मोर स्टेबल। तो इसको हम क्या कहेंगे, मोर एसिडिक। तो यहां लिखा है एथेनॉल फिनॉल से अधिक अम्लीय है, ethanol is more acidic than phenol. ये तो गलत हो गया ना, ये तो गलत हो गया, तो ये भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, सही कौन सा है, सेकंड। तो बेटा इस क्वेश्चन में आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, सेकंड आ जाएगा। ठीक है, आगे चले। 152, कौन सा कथन सही है, विच इज करेक्ट स्टेटमेंट, आपको इसमें भी चेक करना है। चेक करते हैं। Due to hyperconjugation effect of CH3 in toluene, the electrophile is attached at the ortho and para position. ये टोलुइन है और यहां पर हम क्या यूज कर पा रहे हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट यूज कर पा रहे हैं। हाइपर कॉन्जुगेशन इफेक्ट होगा तो इस पर नेगेटिव चार्ज आएगा, यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा, यहां पर नेगेटिव चार्ज आएगा। तो नेगेटिव चार्ज कौन सी पोजीशन पर आ रहा है बेटा, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर। तो इलेक्ट्रोफाइल कौन सी पोजीशन पर इजीली अटैच होगा, ऑर्थो पैरा पोजीशन पर। तो ये स्टेटमेंट आपके पास करेक्ट हो गया। ठीक है, आगे देखते हैं।
ये स्टेटमेंट आपके पास करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट बात करें, due to negative hyperconjugation effect of CCl3 in benzotrichloride, the electrophile is attached at the ortho and para position. देख लेते हैं बेटा, यहां पर जब हम नेगेटिव हाइपर कॉन्जुगेशन को यूज कर रहे हैं, रिवर्स हाइपर कॉन्जुगेशन को यूज कर रहे हैं, तो ये यहां पर कौन से चार्ज को डेवलप कर पा रहा है? Positive charge. कौन सी पोजीशन पर? ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन पर। तो इलेक्ट्रोफाइल ऑर्थो पैरा पर तो अटैच ही नहीं होगा। कहां अटैच होगा? मेटा पर। जबकि यहां क्या लिखा है बेटा? ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन लिखा है ना बेटा, ऑर्थो एंड पैरा पोजीशन। तो ये स्टेटमेंट आपके पास रॉन्ग हो जाएगा। CCl3 is meta directing due to reverse hyperconjugation, due to negative hyperconjugation. C की बात करें, paramethyl aniline, paramethyl aniline is formed by the reaction of CH3Cl with aniline. अब देखना है कि क्या ऐसा बनेगा जब हम किसकी रिएक्शन करवाएंगे, इन दोनों की। तो एक हमारे पास क्या है, एनिलीन है, और एक आपके पास क्या है, CH3Cl है। तो बेटा यहां पर ये इस पर अटैक करके इसको रिमूव कर देगा। कौन सी रिएक्शन? Nucleophilic substitution. तो आपका जो प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट तो ऐसा बन रहा है, एन मिथाइल एनिलीन। प्रोडक्ट क्या बन रहा है? N methyl aniline. और यहां पर दिया क्या है आपको? पैरामिथाइल। तो ये तो गलत हो गया ना, बात समझ में आई? जब आप एनिलीन की रिएक्शन इसके साथ करवाएंगे तो कौन सी रिएक्शन चलेगी? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन चलेगी। और न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जब चलेगी तो आपको प्रोडक्ट क्या मिलेगा? एन मिथाइल एनिलीन बनेगा, जबकि यहां दिया हुआ है पैरामिथाइल एनिलीन। तो ये स्टेटमेंट भी गलत हो गया। तो कौन सा स्टेटमेंट आपके पास सही है? ए, ए सही है। तो आंसर क्या आएगा बेटा आपके पास? थर्ड। आंसर क्या आ रहा है बेटा? थर्ड आंसर आ गया। बात समझ में आ गई बेटा? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
153 बेंजीन आपके पास एक साइक्लिक कंपाउंड है, एक HF है, आपसे मेजर प्रोडक्ट X पूछा है। चलो देखते हैं। अब आपको ये अच्छे से पता है कि बेंजीन और जब आपको ये दिया जाए और इसकी रिएक्शन किससे करवानी हो, H plus. H plus कहां से मिलेगा हमें? HF से। तो H plus benzene से तो रिएक्ट करेगा नहीं, H plus किसके साथ रिएक्ट करेगा? इस एल्कीन के साथ रिएक्ट करेगा। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको यहां पर एक कार्बोकेटाइन मिलेगा। तो यहां पर कौन सी रिएक्शन कंप्लीट कर दी हमने इस पोर्शन में? कौन सी रिएक्शन कंप्लीट कर दी? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन में हमने इलेक्ट्रोफाइल ऐड करके कार्बोकेटाइन जनरेट कर लिया। ये जो कार्बोकेटाइन है ये एक इलेक्ट्रोफाइल होता है, और ये इलेक्ट्रोफाइल इस बेंजीन के साथ कौन सी रिएक्शन शो करता है बेटा? ESR, electrophilic substitution reaction. इसको आप इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन भी कह सकते हैं। बात समझ में आएगी? तो जब ये इसके साथ अटैच होगा तो आप देखें इनमें से कौन सा आंसर आपको बेटर लग रहा है। फर्स्ट लग रहा है ना बेटा? दोबारा समझे, आपके पास एक बेंजीन है, एक एल्कीन है, और HF आपको क्या प्रोवाइड करवा रहा है बेटा? H plus, ये प्रोवाइड करवा रहा है। इन दोनों में H plus यहां पर एडिशन रिएक्शन करेगा। Addition reaction electrophilic addition, electrophile add हो रहा है। इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन से आपको यहां क्या मिलेगा? कार्बोकेटाइन। कार्बोकेटाइन जो मिला है आपको ये इलेक्ट्रोफाइल भी होता है, और बेंजीन के साथ कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी। तो जब इसके साथ इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी तो आंसर क्या आ जाएगा? फर्स्ट आ जाएगा क्योंकि थ्री डिग्री कार्बोकेटाइन अटैच होगा। कितने डिग्री? थ्री डिग्री। ये देखो ये ये अटैच होगा, देखो ऐसा है। ठीक है, बात समझ में आ गई। नेक्स्ट देखें 154, 154 में आप HI की रिएक्शन अल्कोहल से कर, फिनोल से करवाएंगे या HI की रिएक्शन अल्कोहल से करवाएंगे? HI कहां रिएक्ट करता है? अल्कोहल से, फिनॉल से नहीं करता। क्यों नहीं करता? क्योंकि यहां पर एक रेजोनेंस है। बात समझ में आ रही है? तो इसको हम देख लेते हैं। यहां पर एक रेजोनेंस है तो ये बॉन्ड कैसा हो गया बेटा? Strong bond. तो HI की रिएक्शन यहां पर ये बॉन्ड कैसा है बेटा? वीक बॉन्ड है। तो कौन सी रिएक्शन हो जाएगी? न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो जाएगी।
ये लो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन हो गई बेटा। इसके बाद आपको इसमें क्या ऐड करना है, Br2 carbon disulphide. तो इस केस में आपको कौन सी रिएक्शन करवानी है, ESR। कौन सी रिएक्शन करवानी है बेटा, ESR, electrophilic substitution reaction करवानी है। अब इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन तो बेंजीन पर होगी, किसके अकॉर्डिंग होगी, OH। क्यों? क्योंकि इसका कौन सा इफेक्ट है, प्लस एम इफेक्ट है। तो OH ग्रुप कैसा होता है, ऑर्थो एंड पैरा डायरेक्टिंग होता है। ऑर्थो पोजीशन ओपन है, पैरा पोजीशन तो ब्लॉक्ड है, तो रिएक्शन पैरा पोजीशन पर नहीं होगी, कहां पर होगी, ऑर्थो पोजीशन पर। तो कुछ ऐसा आपके पास फाइनल आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलो देखते हैं ये आंसर कहां दिया हुआ है, देख लो ध्यान से बेटा। ऐसा आंसर कहां दिया हुआ था, ये रहा। इस क्वेश्चन का आंसर क्या है बेटा, सेकंड। बात समझ में आई, देख लो ध्यान से, देखो दोबारा समझो इसको। इनमें से ये बॉन्ड स्ट्रांग है, रेजोनेंस होने से पार्शियल डबल बॉन्ड कैरेक्टर आ जाएगा, तो यहां तो रिएक्शन करवाएंगे नहीं। ये वीक बॉन्ड है, इसलिए यहां पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन कंप्लीट होगा। ये रहा प्रोडक्ट। अब जब इसकी रिएक्शन करवाओगे तो रिएक्शन कौन सी हो जाएगी, ESR, electrophilic substitution at benzene ring according to OH group due to its plus M effect. Plus M effect होने से OH ग्रुप क्या करेगा, बेंजीन रिंग को एक्टिवेट करके रखेगा। और OH ग्रुप कैसा होता है, ortho and para directing, para position block है, तो फिर रिएक्शन कहां पर होने वाली है, ऑर्थो पोजीशन पर। तो आपके पास ये आंसर आ जाएगा। ठीक, आंसर क्या आ गया आपका, सेकंड आ गया। आगे चलते हैं।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry. आज अपने AIOT के नेक्स्ट पेपर की बात करने वाले हैं। यहाँ क्वेश्चन नंबर 155 इनऑर्गेनिक के पोर्शन का मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। तो पहला क्वेश्चन है अपना, which of the phosphorus oxy acid can create silver mirror from AgNO3। तो आपको ये देखना है किसमें सेंटर फास्फोरस के साथ जुड़ा हुआ डायरेक्ट अटैच एटम है, तो वह आपको किसमें मिल जाएगा, H four P two O five में। इसकी स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो कुछ इस टाइप की आपको देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पे रिड्यूसिंग हाइड्रोजन आपको देखने को मिल रहा है, ये इस वजह से ये सिल्वर मिरर देगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन।
During constant process, uh, contact process impurities of arsenic oxide from SO2 removed by, तो यहाँ पर क्या होगा, एक बेस मिलाया जाता है इस एसिडिक इंप्योरिटी को हटाने के लिए, और वो बेस मिलाया जाता है फेरिक हाइड्रोक्साइड, जो इसके साथ एडिशन कंपाउंड बना लेगा या बोले तो सॉल्ट बना लेगा आपका। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, in electrometallurgy of aluminium what will happen if graphite rod are not used as anode and are replaced by some other metals. देखो आपको पता है यहाँ पर हॉल हेराल्ड प्रोसेस ये है, अगर ये ग्रेफाइट का बना होता है तो जैसे ही एनोड पर आपकी O2 गैस रिलीज होगी, ये कार्बन का बना हुआ ग्रेफाइट इसके साथ रिएक्शन करके CO2 बना लेगा, तो OT आपकी यहाँ से कंज्यूम हो जाएगी। हाँ, हालांकि ग्रेफाइट का जो एनोड है डिस्ट्रॉय होगा, फ्रिक्वेंटली इसको चेंज करना पड़ेगा, लेकिन अगर दूसरा मेटल आपने यूज कर लिया तो O2 सिर्फ इस पे डिपॉजिट होगी, तो O2 फ्री स्टेट में, O2 फ्री स्टेट में है तो ये वापस से एल्यूमिनियम को ऑक्सीडाइज कर देगी किसमें, Al2O3 में, तो जहां से अपने स्टार्ट की थी वापस से एल्यूमिना बन जाएगा। तो आपका कौन सा जाएगा इसमें, first. Next, following reaction take place during extraction of gold. तो ये आपको रिएक्शन दे रखी है, zinc in the extraction of gold acts as an, तो यहाँ पे जिंक का रोल आपको बताना है। तो जिंक देखो जीरो से प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेट में चला गया, इसका मतलब ये यहाँ पे रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर रहा है, खुद का यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर अपन बात करें, which one of the following statement is not true. Oxide of sulphur, nitrogen and carbon are the most, बिल्कुल यही है पॉल्यूटेंट के मेन रीजन यही बनते हैं। अगर इनकी कंसंट्रेशन ज्यादा हो जाती है तो ये वाटर के साथ मिलकर के H two S O four H N O three बना देते हैं, जो कि आपका एसिड रेन के कंपोनेंट है। तो ये तो गया, ये आपको डेटा है याद रखना है। ड्रिंकिंग वाटर की पीएच आपकी इसी के नियर बाई होगी, और फिशेज के ग्रोथ के लिए ये नहीं, इसके बाद में तो फिशेज की ग्रोथ नहीं होगी, वो वहाँ पे आपका क्या होगा इसमें कंसंट्रेशन ऑफ डीओ बिलो सिक्स नहीं, ये आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। Clean water should have a BOD value of less than PPM. तो आपको देखा जाए तो ये स्टेटमेंट ठीक था, ये स्टेटमेंट ठीक था, ये भी ठीक था, तो आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट यहाँ पे कौन सा चला गया, थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करने वाले हैं किसकी, which of the following anion is present in this simple single chain structure of silicate. तो साइक्लिक ले लो चाहे सिंगल चेन मान लो, इनका जो बेसिक यूनिट होता है S I three two O ये, ये आपका बेसिक यूनिट होता है। इसको आप यूं भी कह सकते हैं S I O three N two N minus, ये भी आप इसको डी नोट कर सकते हैं। तो आपका ये कौन सा आ जाएगा, फोर्थ यहाँ पे आंसर हो जाएगा। इसमें ये ध्यान रखना सिंगल चेन के अंदर एक यूनिट दो ऑक्सीजन शेयर करता है। नेक्स्ट स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन आ गए। Benzene is reactive while inorganic benzene in, गलत बात है, बेंजीन के कंपैरिजन में इनऑर्गेनिक बेंजीन ज्यादा रिएक्टिव होती है। इनऑर्गेनिक बेंजीन है क्या, H three B three H six B three N three, ये आपकी इनऑर्गेनिक, ये रहा, कैसे भी लिख दो आप H six B three N three, ये इनऑर्गेनिक बेंजीन है। तो इसमें देखो नाइट्रोजन इससे जुड़ा हुआ है, बोरोन, बोरोन, फिर नाइट्रोजन, फिर नाइट्रोजन, फिर आपका बोरोन, फिर इनके बीच क्या होगी, बैक बॉन्डिंग हो जाएगी। तो इस वजह से देखो बेंजीन जैसी स्ट्रक्चर आ रही है कि नहीं आ रही है, सबके पास एक एक हाइड्रोजन है। अब बेंजीन में तो कार्बन कार्बन के बीच बॉन्ड होता है, सबके पास एक एक हाइड्रोजन, लेकिन यहाँ बोरोन और नाइट्रोजन के बीच है, दोनों की ई एन डिफरेंस है, तो बॉन्ड में पोलैरिटी है तो आसानी से टूट जाएगा, तो ये रिएक्टिव ज्यादा होता है। पहला फॉल्स हो गया, क्लियर। सेकंड स्टेट इनऑर्गेनिक, ये ठीक है इनऑर्गेनिक बेंजीन का फॉर्मूला, लेकिन फर्स्ट स्टेटमेंट अगर फॉल्स हो जाता है तो आपका ये देखो first is false, second statement is true, तो आपका आंसर चला जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अपन यहाँ करने वाले हैं। Which of the following complex will show largest splitting of d orbitals? जो जितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज याद रखो, स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के अनुसार देखेंगे ना तो सबसे ज्यादा स्प्लिटिंग यहां पर कौन देगा, ये वाला साइनाइड। साइनाइड से ज्यादा कार्बन मोनोऑक्साइड देता है, कार्बोनाइल, ये याद रखना। Which of the following compounds are optical active, तो सबसे पहले तो इसकी बात करें तो आपका ये क्या आ गया, M A to B two आ गया, और इसको देख के ये तो आपका आ गया D S P two hybridization, इसमें तो ऑप्टिकल ऑप्टिक बोल ही नहीं सकते, क्यों, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री भी प्रेजेंट है, दूसरा इसके अंदर क्या होगा, टू डी स्ट्रक्चर है, ऑप्टिकल आइसोमर के लिए, स्टीरियो आइसोमर के लिए, सॉरी ऑप्टिकल आइसोमर के लिए Best कंडीशन क्या है, थ्री डायमेंशनल तो होना चाहिए। स्टीरियो तो टू डायमेंशनल भी दे पाता है, जैसे कि जीआई टू डायमेंशनल दे देते हैं, लेकिन ऑप्टिकल आइसोमर के लिए मॉलिक्यूल का थ्री डी होना जरूरी है, तो ये तो गया। फिर ये ट्रांस है, ट्रांस वाले नहीं देंगे, क्यों, किस टाइप का आ गया ये, M A A two B two. तो अगर मैं इसको बना करके देखता हूं तो आप समझ गए होंगे यहां पर ए ए ए ए बी बी, तो इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आपको प्रेजेंट मिलेगी, ऐसे में ये नहीं देगा, तो ये भी गया। सिस वाला दे देगा ये, अगर ये सिस होता तो आप यहां से देखो, सिस होता तो ए ए ए ए बी बी। अब आपको देखने में प्लेन ऑफ सिमेट्री लग रहा है लेकिन है नहीं, क्योंकि ये जो चिलेशन हो रहा है वो ऊपर से हो रहा है, यहाँ पर चिलेशन हो रहा है वो कहाँ से हो रहा है, नीचे से, तो ये आइडेंटिकल नहीं है स्ट्रक्चर, तो सिस वाला ये ओ आई दे देगा, और बाइडेंटेड आ गया यहाँ, ये भी ओ आई दे देगा। तो आपका यहाँ आंसर चला जाएगा थर्ड और फोर्थ, मतलब थर्ड आंसर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। यहाँ पे कॉम्प्लेक्स दिए हैं, कंडक्टेंस का सीक्वेंस बताना है, तो पहले इनकी स्ट्रक्चर बना लो। प्लेटिनम प्लस फोर में है इन सबके पास, तो कोऑर्डिनेशन नंबर प्लेटिनम की सिक्स आने वाली है। नंबर ऑफ आयंस देखते हैं इसमें, तो platinum C L six coordination number six balance हो गई, दो के टू, तो इसमें नंबर ऑफ आयन आ गए थ्री, दो तो पोटेशियम और एक ये पूरा कॉम्प्लेक्स, तो तीन आयन है इसके पास। यहाँ पे देखो इसके पास मैं बात करूं प्लेटिनम एन एच थ्री टू और सी एल फोर ये आ गया, तो पूरे लिगेंड कंज्यूम हो गए, जीरो आयन है इसके पास। इसमें देखो तीन तो ये आ जाएंगे, प्लेटिनम एन एच थ्री थ्री तीन आ जाएंगे, क्लोरीन एक सी एल बाहर आ जाएगा, तो नंबर ऑफ आयन हो गए इसके पास दो, एक तो क्लोराइड एक ये पूरा कॉम्प्लेक्स। यहाँ पर चार्ज है ही नहीं, न्यूट्रल कॉम्प्लेक्स हो गया इसलिए जीरो लिखा है। इसमें बात करें पांच तो ये आ जाएगा। इसकी अगर मैं बात करूँ तो platinum N H three, platinum N H three five C L और ये सी एल थ्री, तीन आयन तो ये हो गया यार, एक आयन ये हो गया, कितने आयन होंगे टोटल है चार आयन इसके पास है। तो सबसे ज्यादा कंडक्टेंस तो इसकी होनी चाहिए, सबसे बड़ा डेटा इसके पास होना चाहिए, ये है और ये है, बाकी ये दो तो गए। सेकंड वाले की जीरो होनी चाहिए, सेकंड वाले की ये यहाँ पे जीरो है और यहाँ पर है not is equal to zero है, तो अब बाकी के मैच कर लो, चाहे आपका आंसर फर्स्ट चला जाएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, which of the following complex ion is not expected to absorb visible light. कौन सा है विजिबल लाइट को यहाँ पर नहीं लेगा, तो यहाँ पे देखा जाए इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन है, कितने अनपेड इलेक्ट्रॉन है निकल प्लस टू में, तो दो अनपेड इलेक्ट्रॉन है। यहाँ पे पेयरिंग हो गई, स्क्वायर प्लेनर हो गया, तो अनपेड इलेक्ट्रॉन आ गया जीरो, तो ये आपका नहीं लेगा। Next,
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. आज हम डिस्कस करेंगे AIOT test number 02, जिसमें मैं आपसे फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट डिस्कस करूंगा। तो वो स्टार्ट है सेक्शन 1 में 166 से। तो देखो, कोई एक एलोट्रॉपिक चेंज दिया हुआ है। एलोट्रॉपिक चेंज होता है, फिजिकल चेंज होता है, उसमें टेम्परेचर क्या रहता है, कांस्टेंट। और उसके लिए डेल्टा एस इक्वल टू क्या होता है, डेल्टा एच बाई टी।
अब जो भी एलोट्रॉपिक चेंज होगा, चाहे एलोट्रॉपिक चेंज है या मान लीजिए सब्लिमेशन हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा, delta H of sublimation, transition delta H of transition, fusion delta H of fusion divide by T. Temperature अगर चेंज होता है तो आप जानते हैं फिर उसके बाद क्या हो जाता है, N C V L N T two by T one या N C P L N T two by T one. खैर इसमें तो नहीं है, तो सीधा हो गया क्वेश्चन ये आंसर इसका। डेल्टा एच दिया हुआ है 2090 जूल में पर मोल और टेम्परेचर कितना है 300 केल्विन। जूल पर मोल, जूल पर मोल पर केल्विन में हमारा ऑप्शन बी। तो इसको सॉल्व करेंगे आप, आंसर नंबर कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। With the help of following data find out the change in heat content. Bond energy देखो दिया हुआ है, तो डेल्टा एच मतलब हमें इस रिएक्शन के दौरान कितना हीट में चेंज आया वो बताना है। तो इसमें इसको थोड़ा सा ओपन भी कर लो, C bond double bond C H plus H single bond H, और ये क्या बना रहा है, सी सिंगल बॉन्ड सी। ऐसे ओपन कर लेते हैं इसको, ऐसे ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अब इसमें देखो डेल्टा एच इक्वल टू, ये सभी को जैसे बॉन्ड एनर्जी दिया है तो बॉन्ड ब्रेक होने के टर्म में ले लिया करो। अगर बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो साइन क्या रहेगा, जो दिया है वही रहेगा। और अगर ये सभी बॉन्ड के ब्रेक होने का दिया है तो जो साइन, अगर बॉन्ड ब्रेक ही हो रहा होगा तो जो साइन दिया हो वैसे का वैसे ही रख लेना। और अगर बॉन्ड फॉर्म हो रहा है जबकि यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ब्रेक होने का, तो साइन जो होगा उसका अपोजिट कर देना। और मेन साइन हमारा क्या रहेगा, ऐड ही करना है, ठीक है। वैसे तो फार्मूला क्या होता है इसका, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट, बट आप चाहेंगे तो जैसे बता रहा हूं वैसे भी कर सकते हैं। <clears throat> डेल्टा एच इक्वल टू क्या होता है, reactant, delta H of reactant minus delta H of product. But आप उसका थोड़ा सिंप्लीफाइड फॉर्म है कि बॉन्ड ब्रेक होने का दिया है, अब जिस बॉन्ड को आप चेक कर रहे हो अगर वो ब्रेक ही हो रहा है तो साइन सेम ले लेना, और अगर वो बॉन्ड फॉर्म हो रहा है तो साइन उसका क्या कर देना, अपोजिट। मेन साइन हमेशा क्या रहेगा, पॉजिटिव, पर मोल के लिए दिया हुआ है। अब आप देखिए, तो यहां से स्टार्ट कर लेते हैं। सी डबल बॉन्ड सी इस रिएक्शन में ब्रेक हो रहा है और ये सब बन रहे हैं, तो ब्रेक होने का दिया भी है। तो देखो ये 610 सी डबल बॉन्ड सी के लिए मेन साइन हमेशा क्या रहेगा हमारा, प्लस। एक मोल, एक मोल का ही दिया हुआ है वैसे, किलो जूल पर मोल के लिए ही दिया हुआ है, किलो जूल पर मोल।
तो एक मोल के लिए दिया है और एक मोल ही C double bond C break हो रहा है, साइन सेम लिया, ऐसे लिख दिया। अब इसमें देखो सी एच बॉन्ड भी है, तो सी एच बॉन्ड कितना इसमें ब्रेक हो रहा है, फोर। एक का देखो दिया हुआ है फोर थर्टी वन, ब्रेक हो रहा है इसलिए ब्रेक होने का दिया है, ब्रेक हो रहा है इसलिए साइन सेम ले रहा हूं ना, बट ये वन, वन मोल के लिए यहां पे फोर मोल है तो four into four one three, main sign हमारा पॉजिटिव ही है, अपने आप निगेटिव आना होगा तो आ जाएगा। इसमें का C C C double bond C था, सी एच बॉन्ड था, वो सारा लिख दिया हमने। अब आगे देखो एच एच बॉन्ड है, एच एच बॉन्ड ब्रेक हो रहा है और ब्रेक होने का दिया भी है वन मोल, और इधर भी कितना है वन मोल, फिर साइन हमारा कौन सा हो गया पॉजिटिव, और ये कितना हो गया four thirty six into one, one mole ये भी है, वन मोल ब्रेक भी हो रहा है, दो मोल रहता है अगर यहाँ पे तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर। आगे देखते हैं, इधर का पूरा लिख दिया, अब आगे चलो, सी सिंगल बॉन्ड सी क्या हो रहा है, ब्रेक, सॉरी क्या बन रहा है, फॉर्म हो रहा है, जबकि सी सिंगल बॉन्ड सी के क्या दिया है, ब्रेक होने का दिया है। अब देखो यहां फॉर्म हो रहा है और इधर क्या हो रहा है, ब्रेक हो रहा है, तो अपोजिट हो गया कि नहीं हो गया, तो साइन जो भी होगा उसका चेंज कर दिया, तो माइनस लगा दिया हमने यहाँ पे, और वन मोल ये भी किसका दिया है, वन मोल का थ्री फोर्टी एट। फिर देखो सिक्स सी एच बॉन्ड बन रहा है, जबकि यहां पे सी एच बॉन्ड के क्या दिया है, ब्रेक होने का दिया है, एक मोल का दिया है, जबकि यहां पे ब्रेक बन कितना रहा है, सिक्स मोल बन रहा है। तो चूंकि यहां बन रहा है और यहां ब्रेक होने का दिया है तो साइन चेंज, अपोजिट नेचर रहेगा तो साइन चेंज कर दीजिएगा। तो पहले तो देखो ये माइनस हमने लगा लिया यहाँ पे, सिक्स है यहाँ पे तो सिक्स सी एच हो गया, एक का दिया है कितना फोर वन थ्री। तो सीधा सीधा क्या कॉन्सेप्ट हो गया कि अगर इक्वेशन टारगेट इक्वेशन दिया है, ये सब ब्रेक होने के दिए हैं, अगर वो बॉन्ड ब्रेक हो रहा है तो साइन तो वही लेना है, अगर वो वाला बॉन्ड उस रिएक्शन में फॉर्म हो रहा है तो साइन अपोजिट कर देना है। ये एक मोल के लिए दिया हुआ है, अगर उसमें एक से ज्यादा मोल है तो उतने मोल से मल्टीप्लाई कर देना है, और मेन साइन हमेशा क्या है, पॉजिटिव। यहां माइनस हमने ले लिया इसलिए प्लस माइनस माइनस ही हो जाएगा। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, आराम से आंसर आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे किलो जूल में है, यहाँ पे भी क्या है, किलो जूल। इसमें देखिए slaked lime extensive sewage treatment, what is the maximum pH, ये सब दिया है, सॉलिड होगा, केएसपी इसका दिया हुआ है। तो देखो अगर इसका सॉल्युबिलिटी एस है तो इसका कितना होगा, टू एस। और हमें अगर पीएच निकालना है तो हमें सॉल्यूशन में क्या मिल रहा है, OH माइनस, OH माइनस कंसंट्रेशन अगर पता लग जाए that is two S, तो पीओएच पता लग जाएगा, और पीओएच पता लग जाएगा तो पीएच पता लग जाएगा, ठीक है। तो इसको देखो अब, तो हमें OH माइनस कंसंट्रेशन निकालने के लिए S का जानना जरूरी है, तो कर देते हैं इसका केएसपी देखो लिखोगे तो कितना आएगा, इसका केएसपी इक्वल टू आएगा फोर एस क्यूब। तो केएसपी कितना दिया हुआ है, thirty two into ten to the power minus six, ये पॉइंट यहां से हटा दिया। अब देखो ये एट हो गया, तो एस क्यूब कितना हो जाएगा, eight power one by three ten to the power minus six one by three, ये कितना आ जाएगा two into ten to the power minus two, ये एस आ गया। अब OH माइनस कंसेंट्रेशन टू है और S की वैल्यू है two into ten to the power minus two, ये हो गया हमारा four into ten to the power minus two. तो इधर यहां से क्या निकाल सकते हो, पीओएच। पीओएच निकालोगे two minus log two power two आएगा, ये कितना आ जाएगा, टू इधर आया, लॉग टू की वैल्यू zero point three zero one zero, तो टू माइनस अप्रोक्सीमेटली पॉइंट सिक्स ले लेते हैं, तो ये कितना आ गया अप्रोक्सीमेटली वन पॉइंट फोर। ये पीओएच अभी आया है, तो पीएच कितना आ जाएगा, पीएच इक्वल टू कितना आ गया फोर्टीन माइनस वन पॉइंट फोर, ठीक है। अच्छा यहां पर अज्यूम कर लिया गया है 25 डिग्री सेंटीग्रेड, अब कुछ नहीं दिया, 25 डिग्री सेंटीग्रेड ही मान के चलना पड़ेगा, ठीक है। तो pH plus pOH equal to कितना होता है 14 एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। OH हमें मिल गया अगर, तो पीओएच पता लग गया, पीओएच पता लग गया तो पीएच पता लग गया। OH हमने निकाला है, OH इक्वल टू टू एस, और OH निकालना है तो हमें S पता होना चाहिए, S हमने केएसपी से सॉल्व कर लिया, बाकी जस्ट सब्स्टिट्यूट ही किया है, ठीक है। Next, for acid H two A K one K two दिया है, डिसोसिएशन कांस्टेंट ऑफ एसिड, यहां पर overall, overall dissociation constant, overall dissociation constant of acid, तो देखो H two A पहले ब्रेक होगा तो क्या देगा, H positive plus H A minus, इसी को आगे बढ़ा लो, H A minus H plus plus A minus, ये हो गया के ए वन, ये हो गया के ए टू। ओवरऑल का क्या मतलब है, ऐड कर दो इसको, ओवरऑल का मतलब क्या है, इसको ऐड करोगे तो देखो ये तो कट जाएगा, H two A two H positive plus A minus, इसका हमें डिसोसिएशन कांस्टेंट निकालना है।
ठीक है, तो K इक्वल टू क्या लिख सकते हैं, K इक्वल टू क्या लिख सकते हैं? अब हमें इन दोनों के हेल्प से इनको ऐसे सेट करना है कि ये इक्वेशन आ जाए। तो क्या कर सकते हो, K A one into K A two, K one लिख लो, product by reactant, product by reactant. आप उसको मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये वाला इक्वेशन अपने आप आ जाएगा। ठीक है, तो K A one into K two, K one कितना दिया है ten to the power minus five, K A two है five into ten to the power minus ten, ये आ जाएगा five into ten to the power minus fifty. Overall dissociation constant आपको बताना है, तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो ओवरऑल अपने आप आ जाएगा। Next, density of diamond and graphite, density देखो दिया हुआ है, तो अपन बोल सकते हैं इसके हिसाब से कि ये मोर डेंस है, मोर डेंस, और ये वाला क्या है, लेस डेंस है। ये मोर डेंस है, ये वाला लेस डेंस है। तो अगर आप प्रेशर बढ़ाओगे तो जो ज्यादा डेंस है वो ज्यादा तो दबेगा नहीं, जो कम डेंस है वो ज्यादा दबेगा। तो जब ज्यादा दबेगा तो किधर की तरफ जाएगा, लेस डेंस से किधर की तरफ जाएगा, मोर डेंस की तरफ। तो अगर प्रेशर बढ़ाएँगे, ये लेस डेंस है, ये मोर डेंस है, तो ये ज्यादा कंप्रेस होगा। जब कंप्रेस होगा तो लेस डेंस से किधर की तरफ जाएगा, मोर डेंस की तरफ जाएगा। और मोर डेंस की तरफ गया तो रिएक्शन किधर जाएगा, सॉरी रिएक्शन किधर जाएगा, बैकवर्ड। ठीक है, यस।
171 क्वेश्चन नंबर देखते हैं। ये कंपाउंड आपके पास क्या है? Aryl halide. Normally aryl halide nucleophilic substitution reaction show नहीं करते, स्पेशल केस है तो वहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन पॉसिबल है। तो जैसे इस ब्रोमीन के रिस्पेक्ट पैरा पोजीशन पर NO2 attach है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप है, इसके रिस्पेक्ट ये मेटा पोजीशन पर है, तो यहाँ हम न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के बारे में सोच सकते हैं। अब इसको जब हम करेंगे तो क्या करना होगा, ये अपने इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप को यूज करेगा। जब ये अपने इलेक्ट्रॉन विड्रॉविंग ग्रुप को यूज करेगा तो यहाँ पर कौन सा चार्ज डेवलप हुआ? पॉजिटिव, पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा, और यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा। तो ये जो पोजीशन है यहाँ पर और एक ये है आपके पास, इन दोनों पोजीशन को देखो, इन दोनों में से कौन से कार्बन में इलेक्ट्रोफिलिक नेचर ज्यादा है? इन दोनों कार्बन में से कौन से कार्बन पर इलेक्ट्रोफिलिक नेचर ज्यादा है? यहाँ पर इलेक्ट्रोफिलिक नेचर ज्यादा है, क्यों? क्योंकि इसमें पॉजिटिव चार्ज है। तो जो न्यूक्लियोफाइल होगा वो इस पोजीशन पर अटैक करेगा, इस पर अटैक नहीं करेगा बेटा। तो जब न्यूक्लियोफाइल यहाँ अटैक करेगा तो इस ब्रोमीन को आप रिप्लेस कर पाएँगे, ये ब्रोमीन रिप्लेस नहीं होगा। इसके अकॉर्डिंग आप देखें और कहीं कोई आपको चेंज नहीं करना है, कौन सा आंसर आ रहा है? फर्स्ट आंसर आ रहा है।
बात समझ में, दोबारा समझे बेटा, नाइट्रो ग्रुप इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग है तो वो इन दोनों पोजीशन को इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कर देगा, इस पोजीशन को भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कर देगा। इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट कार्बन में इलेक्ट्रोफिलिक कैरेक्टर ज्यादा होते हैं, तो ये न्यूक्लियोफाइल इस कार्बन पर इजीली अटैक करेगा एज रिस्पेक्ट इस कार्बन के, ठीक है। तो यहां से आप ब्रोमीन को क्या कर पाएंगे, रिप्लेस कर पाएंगे। तो इसके अकॉर्डिंग आपके पास आंसर क्या आएगा, फर्स्ट आ जाएगा। बात समझ में आ गई। 172, 3 ब्यूटीन 2 ओल, ये है 3 ब्यूटीन 2 ओल। इसकी रिएक्शन किससे करवानी है हमें, HBr के साथ। जब HBr से रिएक्शन करवाएंगे तो आपको सबसे पहले यहां पर एक कार्बोकैटायन मिलेगा और उसके बाद आप इसको रिप्लेस कर पाएंगे SN1 reaction के थ्रू। तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा बेटा इसमें ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। बात समझ में आ रही है। और इसकी जब हम नंबरिंग करते हैं तो आपके पास आंसर क्या आ जाएगा, 3 ब्रोमो 1 ब्यूटीन, 3 ब्रोमो 1 ब्यूटीन। आपका आंसर क्या आ जाएगा बेटा, फर्स्ट आ जाएगा। बात समझ में आ रही है। इसकी रिएक्शन HBr के साथ करवाएंगे, कौन से मैकेनिज्म के थ्रू करवानी है, SN1 mechanism के थ्रू करवानी है, तो आपको ये आंसर मिलता हुआ दिखाई देगा। बात समझ में आ गई। तो आंसर क्या आ गया आपके पास, फर्स्ट आंसर आ जाएगा। 173, ठीक है। 173 में आपके देखें यहां पर जो रिएक्शन होगी, पूछा है गिव्स एल्केन, कौन सी अभिक्रिया जो है वो आपको एल्केन देने वाली है। फर्स्ट रिएक्शन में यहां देखें एसिडिक हाइड्रोजन है, CH4 बन जाएगा। सेकंड में यहां एसिडिक हाइड्रोजन है, C2H6 बन जाएगा। थर्ड में एसिडिक हाइड्रोजन नहीं है, थर्ड में आपको कुछ ऐसी रिएक्शन होती हुई दिखाई देगी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन, ठीक है। तो ये आपके पास एल्केन है ही नहीं, तो एल्केन कहां बनेगा, ए में एल्केन का फॉर्मेशन हो रहा है और बी में एल्केन का फॉर्मेशन हो रहा है। जब ए और बी में एल्केन का फॉर्मेशन हो रहा है तो आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास, थर्ड, ठीक है। ए में एल्केन बन रहा है CH4, B में एल्केन बन रहा है C2H6। ए और बी कौन सी रिएक्शन है, एसिड बेस रिएक्शन है। सी कौन सी रिएक्शन है, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। बात क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गया होगा बेटा अच्छे से, ठीक है।
नेक्स्ट देखें 174, एक अल्कोहल आपको दिया है पीसीसी, पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट दिया है। पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो प्राइमरी अल्कोहल को एल्डिहाइड में कन्वर्ट करता है और सेकेंडरी अल्कोहल को कीटोन में कन्वर्ट करता है। अच्छे से आपको समझ में आया हुआ है। चलो देखते हैं रिएक्शन में क्या होगा। C S three C H two O H, इसको जब आप पीसीसी के साथ ट्रीट करेंगे तो यहां पर एल्डिहाइड बनता हुआ आपको दिखाई देगा। ये कंपाउंड क्या बना लिया, ए बना लिया। माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, एल्डिहाइड आपके पास आ गया। अब आपको चेक करना है इस रिएक्शन को। ये aldehyde with alpha hydrogen, aldehyde with alpha hydrogen साथ में क्या दिया है, बेरियम हाइड्रोक्साइड दिया ना, बेरियम हाइड्रोक्साइड। तो कौन सी रिएक्शन आपके माइंड में आ रही है, एल्डोल कंडेंसेशन। कौन सी रिएक्शन आनी चाहिए, एल्डोल कंडेंसेशन। एल्डिहाइड कीटोन जो चैप्टर है उसमें एल्डिहाइड कीटोन के पास अगर अल्फा हाइड्रोजन है, बेसिक कंडीशन दे रखी है, तो आपको किस रिएक्शन के बारे में सोचना होता है बेटा, एल्डोल कंडेंसेशन के बारे में सोचना होता है। टेम्परेचर दिया हुआ है, टेम्परेचर नहीं है तो एल्डोल रिएक्शन आपके पास प्रोडक्ट बनाती है। और अगर अल्फा हाइड्रोजन ना हो, बेसिक मीडियम हो, तब आपको क्या लेना पड़ता है, कैनिजारो रिएक्शन लेनी पड़ती है। ठीक है, अब यहां पर मुझे एल्डोल कंडेंसेशन करवाना है बेटा। चलो एल्डोल कंडेंसेशन करवाते हैं। एल्डोल कंडेंसेशन को हम डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हैं ना, अल्फा हाइड्रोजन आपके पास होने चाहिए, है, ये मैं डायरेक्ट बना देता हूं, यहां पर पूरा प्रोडक्ट डायरेक्ट बन जाएगा बेटा। तो C S three C H double bond C H C H O, ये आपके पास आंसर आ रहा है। अब देखो इन ऑप्शंस में से ये आंसर कहां पर मैच कर रहा है, आंसर कौन सा आ रहा है, थर्ड आंसर आ रहा है। ठीक है, क्लियर होगी बात।
Cl2OH Cl minus, what is the coefficient for OH minus when this equation is balanced with the smallest integer coefficient? Smallest integer का मतलब है कि आप उसको फर्दर सिंप्लीफाई नहीं कर सकते। तो देखो इसको बैलेंस कर लेते हैं। Cl2 से डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन है, तो दोनों को आयन इलेक्ट्रॉन मेथड से बैलेंस करके दिखा देता हूं। पहले एटम बैलेंस करते हैं, 2 हो गया। ऑक्सीजन बैलेंस करते हैं, वो है नहीं। हाइड्रोजन बैलेंस करते हैं, वो है नहीं। अब चार्ज बैलेंस कर लेते हैं। देखो इधर दो माइनस है तो इधर भी कितना पड़ेगा, दो माइनस। ये पहला वाला बैलेंस हो गया। दूसरा वाला Cl2 से किधर जाना है, ClO3 minus. तो पहले atom other than oxygen and hydrogen, तो दो Cl इधर, दो Cl इधर, दो कर दिया। अब ऑक्सीजन देखो इधर कितना है, सिक्स है, तो जिधर जितना कम होता है ऑक्सीजन उधर क्या करते हैं, वाटर ऐड कर दो, तो सिक्स एच टू।
अब हाइड्रोजन बैलेंस करना है तो देखो इधर 12 है, इधर एक भी नहीं है, तो उधर 12 H plus लगा दो, 12 H plus. जबकि हमें बैलेंस किसमें करना है, देखो बेसिक मीडियम में, वो लास्ट में कर लिया जाएगा। अब चार्ज बैलेंस करना है देखो, तो 2 हो गया नेगेटिव, 12 पॉजिटिव, तो हमारे पास इस साइड है 10 पॉजिटिव और इधर है न्यूट्रल, तो इधर भी हमें क्या करना पड़ेगा, 10 इलेक्ट्रॉन ऐड करना पड़ेगा, तभी जाके बैलेंस होगा। अब देखो इधर 10 इलेक्ट्रॉन है और इधर कितना है, 2 इलेक्ट्रॉन, तो लास्ट में इलेक्ट्रॉन बैलेंस करेंगे तो इसमें किससे मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, 5 से। अब इसको ऐड करो तो ये कितना हो गया, five C L two, five C, five C L two plus C L two, ये कितना हो जाएगा हमारा सिक्स सी एल टू, इधर वाला प्लस सिक्स एच टू ओ, इधर का हो गया ten C L minus plus two C L O three minus plus twelve H positive, ठीक है। अब इसको एक बार 2 से कट सकता है ये देखो, तो और करके ये क्या हो सकता है, three C L two plus three H two O ना, five C L minus plus C L O three minus plus six H plus, ये भी हो सकता है। अभी देखो हमारे में H plus हमने लिखा, जबकि हमें क्या चाहिए, OH माइनस। तो जितना H plus हो ना उतना ही राइट साइड और लेफ्ट साइड दोनों ऐड कर दो, खुद से ऐड कर दो। तो सिक्स एच प्लस है तो इधर भी हमने ऐड कर दिया सिक्स ओ एच माइनस और इधर भी ऐड कर दिया हमने क्या, सिक्स ओ एच माइनस। अब देखो क्या हो रहा है, six H plus six O H minus ये मिलकर क्या बना देगा, सिक्स एच टू ओ, ठीक है। अब इसको देखो फर्दर क्या ये सिंप्लीफाई हो सकता है, फर्दर सिंप्लीफाई हमारा नहीं हो रहा है। देखो सिक्स एच टू नहीं, अभी आगे कर लेते हैं। तो ये देखो थ्री एच टू ओ से थ्री एच टू ओ तो बचा कितना यहाँ पे, थ्री एच टू। अब सिंप्लीफाई हो सकता है, अब सिंप्लीफाई नहीं हो सकता क्योंकि देखो यहाँ थ्री एच टू आया है, यहाँ वन है, यहाँ फाइव है, यहाँ थ्री है, यहाँ पे क्या है सिक्स है, ठीक है। तो अब फर्दर सिंप्लीफाई हो नहीं सकता। तो what is the coefficient of OH when this equation balance is smallest integer, तो अब इसके इससे ज्यादा हम नहीं कर पाएंगे। यस, नेक्स्ट चलते हैं फिर, हैं? मतलब कुल मिला के बैलेंस करना है और फिर उसमें देख लेना है कि फर्दर सिंप्लीफाई जो ना हो वो उसका OH की मोल्स देख लेना है बस, और कुछ नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 176। The fraction of molecule are plotted against velocity of molecule according to Maxwell Boltzmann distribution. The velocity of corresponding to the point x y z. तो जैसे V R M S, V R M S कितना होता है? Root of three R T by M. V M P most probable root of two R T by M and V average equal to root of eight R T by pi M. तो अगर आप इनको कंपेयर करो तो सबसे ज्यादा कौन सा आता है? V R M S. Greater than क्या आता है? V average, and greater than आता है वी ऑफ एम पी। ठीक है, तो आप चाहो तो ऐसे भी देख सकते हो, वेलोसिटी तो है, तो सबसे ज्यादा वेलोसिटी जेड क्या होना चाहिए? वी आर एम एस। उससे पहले क्या होना चाहिए? वी एवरेज, और उससे पहले क्या होना चाहिए? We most probable. तो ऐसा निकाल सकते हैं आप, V R M S, V average, V most probable. ठीक है, ये फॉर्मूला याद ही रहना चाहिए आपको। यहां से आप या ये ये याद कर लो, ये वाला भाई इतना सॉल्व तो कोई करेगा नहीं, तो इससे अच्छा ये याद रखो और उसके हेल्प से यहां से आप निकाल सकते हैं। ठीक है, next, for the estimation of nitrogen 1.4 gram of organic compound, Kjeldahl method है, ammonia was absorbed in this sulphuric acid, unreacted required इतना मोल ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड। देखो आप जो परसेंटेज ऑफ नाइट्रोजन निकालते हैं इसमें बाय जेल्डाल मेथड, वो होता है 1.4 N into V in M L. ये किसका होगा? H two S O four used with ammonia, with ammonia divided by weight of organic compound. 100 नहीं, 100 इसी आ जाता है सॉल्यूशन में। तो देखो हमारे पास वेट ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड तो दिया है कितना? 1.4। Ammonia was absorbed in this ml of sulphuric acid. H2SO4 हमारे पास वैसे कितना है? 60 ml m by 10। हमें यहां नॉर्मेलिटी रखना है। तो आप जानते हो नॉर्मेलिटी इक्वल टू क्या होता है? Molarity into N factor. H2SO4 का एन फैक्टर कितना होता है? 2, तो मल्टीप्लाई बाय 2, तो इसको मैं लिख सकता हूं N into V in M L of H two S O four. ये हमारे पास है। अब क्वेश्चन में देखो द अनरिएक्टेड एसिड, इस स्टेटमेंट से क्या पता लग रहा है कि जो अमोनिया के साथ H two S O four use हुआ है वो पूरा पूरा यूज नहीं हुआ है, जबकि हमें क्या रखना है, जो अमोनिया के साथ एच टू एस ओ फोर जितना यूज हुआ है वही रखना है। तो देखो जितना सोडियम हाइड्रोक्साइड होगा N into V, उतना H2SO4 खत्म कर देगा। अब जो बचा H2SO4 होगा वही यहाँ पे अमोनिया के साथ क्या हुआ होगा, यूज हुआ होगा। हमारे पास NaOH का V in ml कितना है, V N into V in ml, तो V in ml कितना है 20 और मोलैरिटी 1/10, और इसका आप जानते हैं सोडियम हाइड्रोक्साइड का एन फैक्टर कितना होता है 1। तो ये हमारे पास है, ये हो गया कितना 6, ये हमारे पास कितना था 12, और ये कितना हमारे पास है 2। टोटल H2SO4 कितना हमने डाला है 12 N into V, जबकि NaOH हमारे पास टोटल कितना है 2। तो इसको ये इतना इसको न्यूट्रलाइज किया होगा और जो बचेगा वो ही अमोनिया के साथ यूज हुआ होगा। तो हमारे पास जो लेफ्ट है H2SO4, left H2SO4 वो कितना है हमारे पास 10 N into V in ml, जो वही अमोनिया के साथ क्या हुआ होगा, यूज हुआ होगा। तो वो रख लो यहाँ पे, तो 1.4 into ten divided by weight of organic compound कितना दिया है 1.4 ही दिया है, तो 10% आ गया इसका आंसर। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। The two electron have following sets of quantum number. तो देखो ये n होता है, ये L हो गया, ये M हो गया, ये S हो गया। एनर्जी की बात किया है तो सबसे पहले एनर्जी में क्या देखते हैं, N plus L directly proportional to energy. उसके बाद सेकंड पर क्या देखते हैं, N directly proportional to energy. पहले N plus L check करते हैं, तो N plus L इसका कितना है 5, इसका N, N हो गया, ये L हो गया, कितना हो गया 3। तो दोनों की सेम एनर्जी नहीं है, 2 से X and Y have unequal, ये सेकंड आंसर हो जाएगा। N plus L देखो इसका क्या है डिफरेंट। ठीक है, next, when NaCl is doped with mole percent दिया हुआ है, 10 to the power minus five mole percent है, तो मोल कितना हो जाएगा, तो परसेंटेज जब निकालते हैं तो 100 से मल्टीप्लाई करते हैं, परसेंट हटाओ तो 100 से डिवाइड, जब इसको 100 से डिवाइड करोगे तो 10 टू द पावर कितना हो जाएगा 7। इतना मोल हमने क्या किया है, SrCl2 dope किया है किसमें, सोडियम क्लोराइड। तो हम जानते हैं कि 1 मोल अगर SrCl2 dope करते हैं तो 1 मोल वैकेंसी क्रिएट होती है, 1 मोल सोडियम क्लोराइड में वैकेंसी क्रिएट होती है। हमने कितना डोप किया है 10 टू the power minus seven, तो कितना मोल वैकेंसी क्रिएट होगा 1 by one into ten to the power minus seven mole of vacancy. आपसे पूछा है नंबर ऑफ वैकेंसी, तो नंबर ऑफ वैकेंसी कितना हो जाएगा, number of vacancy 10 to the power minus seven multiply by N, answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं।
The osmotic pressure of dilute solution of ionic compound XY 4 times, XY is 4 times of that of BaCl2। तो pi of XY जो है वो 4 टाइम्स है pi of BaCl2, ठीक है। इसका कंसंट्रेशन तो पता नहीं, BaCl2 का पता है। Assuming complete dissociation of the ion XY का कंप्लीट डिसोसिएशन हुआ, इसका मतलब इसका वांट हाफ फैक्टर कितना हो जाएगा 2, और BaCl2 का भी want half factor I equal to कितना होगा 3। तो अब इसको <clears throat> सॉल्व कर देते हैं। Pi of X Y I into C R T, इधर भी 4 इंटू आई सी आर टी, ठीक है। अब देखो इसका आई कितना दिया है 2, कंसंट्रेशन हमें निकालना है, सी निकालना है, आर और टी ऐसे ही रखते हैं, ये हमें निकालना है। ये 4 हो गया, इसका आई कितना हो गया 2, सी कितना दिया है इसका 0.01 आर टी उसी तरह क्योंकि आर और टी कांस्टेंट है, ये खत्म हो गया। तो 2 से देखो 2 भी कट लिया, तो C इक्वल टू कितना हो जाएगा 0.04, that is 4 into ten to the power minus two. Calculation check कर लिए, ठीक है। Next, in the mixture of A B component show positive deviation. Positive deviation का मतलब है कि आइडियल से वेपर प्रेशर क्या हो रहा है, ज्यादा मिल रहा है। और आइडियल से वेपर प्रेशर कब ज्यादा मिलेगा, इसका मतलब वो प-, जब मिलाने के बाद उसका वोलेटाइल पावर क्या हो गया है, बढ़ गया है। और वोलेटाइल पावर बढ़ गया, इसका मतलब उसके बीच में इंटरेक्शन जो था वो पहले से क्या हो चुका है, कम हो गया। तो पॉजिटिव डेविएशन के लिए क्या होता है, जैसे ए, ए के बीच में इंटरेक्शन, बी, बी के बीच में इंटरेक्शन। अब इसको मिक्स कर दिया तो जो ए बी का इंटरेक्शन आएगा वो ए ए या बी बी से क्या होना चाहिए, कम। पहले से इंटरेक्शन कम हुआ, इसका मतलब ज्यादा वोलेटाइल, ज्यादा वोलेटाइल तो प्रेशर क्या होगा, ज्यादा होगा। और प्रेशर ज्यादा हुआ पहले से तो उसी, उसको क्या बोलते हैं, आइडियल से, तो उसी को क्या बोल सकते हैं आपको, पॉजिटिव डेविएशन। तो इसमें ऐसा देखो, A B interaction is weaker than A A and B B. Answer से।
हम्म, यहाँ पे आ गया electron affinity of element X is equal to electron affinity X की, तो एक्स की इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बोले तो इलेक्ट्रॉन गेन करके एक्स माइनस में चला जाए, इधर लाना एक्स माइनस की आयनाइजेशन एनर्जी, तो इसकी तो एफिनिटी और इसकी आयनाइजेशन एनर्जी इक्वल होती है, तो I P of X minus second answer आपका यहाँ पर आ जाएगा।
Choose the correct statement of H two O two. H two O two का dihedral angle in gaseous phase is greater than solid phase of H two O two. Dihedral angle जो होता है गैसेज स्टेट में ज्यादा होता है सॉलिड से, यहाँ पे पैकिंग थोड़ी खुल जाती है, तो आपका पहला बिल्कुल सही है। आप एनसीईआरटी में इसका डायग्राम देख लेना। डाईहेड्रल एंगल ये भी जस्ट इससे उल्टा बोल रहा है, ये गलत हो जाएगा। H two O two decompose light की प्रेजेंस में डिकम्पोज हो जाता है, बिल्कुल सही बात है। डिकम्पोज होके एच टू ओ और ओ टू देगा ये आपका। H two O two an antiseptic is sold in market, Perhydrol के नाम से ये मार्केट में मिलता है और एंटीसेप्टिक के तौर पर ये यूज होता है, ये भी सही बात है। तो ए सी डी और आपका आंसर चला गया थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, select correct statement. Solubility of alkaline earth metal carbonate in water decrease down the group. बिल्कुल डाउन the group अगर अपन चलेंगे तो कार्बोनेट और सल्फेट की solubility down the group decrease होती है फर्स्ट सेकेंड ए में, तो आपका ये आ गया सेकेंड ए का है, डिक्रीज हो रही है। और ये देखो सल्फेट, ये तो कार्बोनेट के लिए होगी, ये सल्फेट के लिए बात होगी, यहाँ पे भी ये डिक्रीज होगी, ए एंड डी। ये दोनों स्टेटमेंट इन दोनों से अपोजिट बोल रहे हैं जो कि गलत है। आप इसको यूं भी ध्यान में रख सकते हैं, इसके लिए बिल्कुल सिंपल सा पैटर्न है एक। फर्स्ट ए में एक तो सल्फेट हो गया, एक कार्बोनेट हो गए, एक बाइकार्बोनेट हो गए, एक हाइड्रोक्साइड हो गए, एक फ्लोराइड हो गए और एक ऑक्साइड हो गए और एक, हाँ, इनकी सोलिबिलिटी डाउन द ग्रुप जाने पर इंक्रीज होगी, बाकी की डिक्रीज होगी मोस्टली, मैं हमेशा नहीं कह रहा। और सेकंड ए के अंदर एक तो बाइकार्बोनेट की, एक ऑक्सीलेट की, एक हाइड्रोक्साइड की, एक फ्लोराइड की और एक ऑक्साइड की, इनकी solubility down the group increase होती है। और जो बच गए उनमें भी कुछ एक हो सकते हैं जिनकी इंक्रीज हो, बाकी मोस्टली आपको डिक्रीज मिलेगी। तो देखो सेकंड ए का कार्बोनेट दिया है, तो सेकंड ए के कार्बोनेट इसमें नहीं है ना, तो ये तो इंक्रीज होने वाले हैं, इसका मतलब ये डिक्रीज है, सिंपल सा है। रीजन क्या है, नीचे जाने पर हाइड्रेशन एनर्जी होती है वो तो रैपिडली डिक्रीज होता है, लेटिस एनर्जी स्लाइटली डिक्रीज होता है, इस वजह से नीचे जाने पर क्या होता है, धीरे धीरे लेटिस एनर्जी क्रॉस कर जाती है हाइड्रेशन एनर्जी को। और सेम लॉजिक यहाँ लगा सकते हो आप। Next, product of which of the following reaction does not have hybridization in gases phase. Gases phase में प्रोडक्ट किसका, तो गैसेज फेज में लो तो यहाँ पे अमोनिया HCl बनेगा, हाइब्रिडाइजेशन बिल्कुल देखने को मिलेगा। यहाँ H2 आएगा, हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिलेगा। यहाँ मेथेन गैस निकलेगी, हाइब्रिडाइजेशन देखने को मिलेगा। ये गैसेज फॉर्म में जाएगा, तो यहाँ देखने को नहीं मिलेगा क्योंकि ये टूटेगा गैसेस फॉर्म में O2 और H2 में टूटेगा तो फिर तो नहीं देगा गैसेस प्रोडक्ट में। यहाँ देखो ये टूटेगा किसमें, K two M N O four M N O two plus O two में, तो गैसेस प्रोडक्ट यही है, इसमें हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। और ये टूटेगा तो गैसेज एच टू और सी एल टू, इनमें भी हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। तो ये वो है जो दोनों में ही हाइब्रिडाइजेशन नहीं है। थर्ड गैसेज प्रोडक्ट में देखना, इनको तोड़ करके फिर देखना हाइब्रिडाइजेशन है या नहीं है। यहाँ मत देखने लग जाना कहीं, यहाँ देखो और बोल दो कि सर इसका तो डी एस पी थ्री होता है, नहीं, गैसेज में मतलब रिएक्शन लिख के देखना है आपको। नेक्स्ट,
अब हम सेक्शन बी की बात करते हैं। सेक्शन बी में आपके पास ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्वेश्चन है, intermediate in aldol condensation, aldol संघनन में मध्यवर्ती कौन सा बनता है, इसकी बात हो रही है। एल्डोल कंडेंसेशन के लिए कंपलसरी कंडीशन क्या है? Presence of alpha hydrogen. अब ऐसा क्यों? क्योंकि एल्डिहाइड कीटोन का अल्फा हाइड्रोजन एसिडिक नेचर का होता है। एसिडिक नेचर का क्यों है ये भी देख लेते हैं। ये हमारे पास कोई एक कार्बोनाइल कंपाउंड है, ये अल्फा है, ये यहां पर अटैक करेगा। अटैक करने से क्या होगा, यहां पर आपको मिलेगा कार्ब एनायन इंटरमीडिएट। ये carbanion intermediate through resonance किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? इनोलेट आयन में कन्वर्ट हो जाएगा। कॉन्जुगेटेड बेस स्टेबल हो तो कंपाउंड में एसिडिक नेचर आती है, तो यही वो रीजन है। तो आपसे पूछा है इंटरमीडिएट इन एल्डोल कंडेंसेशन, कौन सा इंटरमीडिएट बन रहा है बेटा? कार्बेनायन। कार्बोकेटाइन नहीं बनता, कार्बिन नहीं बनता, फ्री रेडिकल नहीं बनता, क्या बनता है? कार्बेनायन। या आपसे पूछा जाए इनोलेट आयन तो भी सही है, ठीक है। 187 benzaldehyde and acetaldehyde, C six H five C H O, ये एक एरोमेटिक एल्डिहाइड है, और दूसरा है एसिटल्डिहाइड C S three C H O, ये आपके पास एलिफेटिक एल्डिहाइड है, ठीक है। अब इन दोनों को डिस्टिंग्विश करना है, क्या इन दोनों को टॉलन रिएजेंट से डिस्टिंग्विश कर पाएंगे बेटा? नहीं कर पाएंगे, क्योंकि एरोमेटिक और एलिफेटिक दोनों एल्डिहाइड टॉलन रिएजेंट के साथ रिएक्शन करके सिल्वर मिरर टेस्ट देने वाले हैं, तो ये आप यूज नहीं कर सकते। क्या फेलिंग सॉल्यूशन को यूज कर सकते हैं? बिल्कुल। फेलिंग सॉल्यूशन इसके साथ निगेटिव टेस्ट देता है, एलिफेटिक एल्डिहाइड के साथ पॉजिटिव टेस्ट देता है, तो हम इसको यूज कर सकते हैं। KMnO4 दोनों को ऑक्सीडाइज कर देगा, कार्बोक्सिलिक एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड, इसको यूज नहीं कर सकते हैं। NaOH plus I2 कौन सी रिएक्शन को बता रहा है ये? हैलोफॉर्म रिएक्शन को। यहां पर हैलोफॉर्म रिएक्शन हो जाएगी, इसमें हैलोफॉर्म रिएक्शन नहीं होने वाली है, इसको भी आप यूज कर सकते हो। तो आपके पास ए बी सी डी में से यूज होने के लिए बी भी है और डी भी है। आपको क्या करना है? डिस्टिंग्विश, एक के साथ रिएक्शन हो दूसरे के साथ रिएक्शन न हो, और रिएक्शन होने के बाद जो रिजल्ट है वो किसी कलर की फॉर्म में, किसी प्रेसिपिटेट की फॉर्म में अपने को ऑब्जर्व होना चाहिए। तो आपको समझ में आ गया होगा बी एंड डी। आंसर कौन सा जा रहा है बेटा? थर्ड जा रहा है। बात समझ में आ गई। इसमें फेहलिंग सॉल्यूशन नेगेटिव होगा, नेगेटिव एफएस और नेगेटिव हैलोफॉर्म, जबकि इसमें पॉजिटिव एफएस होगा, पॉजिटिव ही हैलोफॉर्म हो जाएगा। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट चलते हैं 188। Product formed when C4H11N react with Hinsberg reagent which is insoluble in NaOH, then amine will be. अब देखो, अगर आप लेते हैं 1 degree amine plus C6H5 SO2Cl, तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा वो ऐसा होगा। इसमें ये हाइड्रोजन कैसी नेचर का है बेटा? एसिडिक। तो ये क्या होगा? Soluble in NaOH, soluble in NaOH। बात समझ में आ गई। अगर ये 1 डिग्री हो गया, अगर मैं लेता हूं 2 degree amine plus C six H five S O two C L, तो C six H five S O two N R two ये रहेगा insoluble in NaOH due to absence of acidic hydrogen. आपसे पूछा है NaOH में एविले इनसॉल्यूबल इन NaOH, तो अमाइन कैसा होना चाहिए बेटा? 2 डिग्री होना चाहिए। तो आपका आंसर क्या जाएगा? 2 डिग्री अमाइन सेकंड। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट देखते हैं 189, what is obtained when an organic compound containing nitrogen is smelted with sodium? तो अगर आप क्या करेंगे, किसी ऑर्गेनिक कंपाउंड को सोडियम के साथ मेल्ट कर देते हैं, फ्यूज कर दें इसको, तो उस केस में आपको यहां पर आयनिक कंपाउंड ऑफ सोडियम मिलेगा। ऑर्गेनिक कंपाउंड कैसा होता है? कोवेलेंट। सोडियम से रिएक्शन करवा के, मेल्ट करवा के, उसके बाद आप उस मेल्टेड मिक्सचर को वाटर में ड्रॉप करेंगे तो आपको एक सॉल्यूशन मिलेगा। उस सॉल्यूशन में क्या प्रेजेंट होगा? Ionic compound of sodium present होगा। अब आयनिक कंपाउंड ऑफ सोडियम जो है वो कौन सा होगा? अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड में आपके हेलोजन है तो सोडियम हैलाइड बन जाएगा, अगर वहां पर नाइट्रोजन है तो सोडियम साइनाइड बन जाएगा। अब देखें आप यहां पर क्या है, अगर सल्फर है तो क्या बनेगा? सोडियम सल्फाइड बन जाएगा। आपसे क्या पूछा था? नाइट्रोजन दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है? देखो बेटा, नाइट्रोजन दिया हुआ है और सोडियम है, तो नाइट्रोजन और सोडियम आपके पास है तो सोडियम साइनाइड बनेगा। क्या मिलेगा आपको? सोडियम साइनाइड मिलेगा। बात समझ में आ रही है? ऑर्गेनिक कंपाउंड कोवेलेंट नेचर के हैं, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड में जो एलिमेंट है उनको हम डिटेक्ट नहीं कर पाएंगे, इसलिए पहले उसको किसमें कन्वर्ट करते हैं? आयनिक कंपाउंड में कन्वर्ट करते हैं, ताकि वो सॉल्यूशन में आयनिक फॉर्म में प्रेजेंट हो। अब आयनिक फॉर्म प्रेजेंट है तो आयंस को हम इजीली डिटेक्ट कर पाते हैं। तो पहले इस प्रोसेस के थ्रू सोडियम का आयनिक कंपाउंड जनरेट करते हैं। हेलोजन हो सोडियम हैलाइड, सल्फर हो सोडियम सल्फाइड, अगर नाइट्रोजन है तो सोडियम साइनाइड बनता है। तो सोडियम साइनाइड, आंसर कौन सा आ जाएगा बेटा आपके पास? थर्ड आंसर आ जाएगा। ठीक है। 190, which one of the following statement is correct? आपको स्टेटमेंट दिए देखने, किसके लिए स्टेटमेंट है? अमीनो एसिड के। स्टेटमेंट किससे रिलेटेड है? अमीनो एसिड्स में। और स्टेटमेंट में देखो क्या कौन सी लैंग्वेज दी हुई है, ऑप्टिकली एक्टिव के बारे में पूछा हुआ है। ठीक है, तो आपके एनसीईआरटी में आपके पास 20 अमीनो एसिड्स हैं, 20 अमीनो एसिड्स आपको दिए हुए हैं। ये अमीनो एसिड्स में क्या प्रेजेंट है? कायरल सेंटर। तो कायरल सेंटर है तो ये कैसा होगा? ऑप्टिकली एक्टिव। लेकिन if R is equal to hydrogen तो ये कंपाउंड कैसा बन गया?
ग्लाइसिन। ग्लाइसिन में कायरल सेंटर नहीं है, तो ग्लाइसिन कैसा होगा? ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो इस ग्लाइसिन को छोड़ दो, बाकी 19 जो अमीनो एसिड्स हैं वो कैसे होते हैं? ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। और ग्लाइसिन कैसा होता है? ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। तो आप इस स्टेटमेंट को पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। देखो, all amino acids except glutamic acid are optically active, तो गलत हो गया ना, ग्लूटामिक एसिड तो खुद ऑप्टिकली एक्टिव होता है। All amino acid except lysine are optically active, तो ये भी गलत हो गया। All amino acids are optically active, तो ये भी गलत हो गया। ऑल अमीनो एसिड तो है ही नहीं, ग्लाइसिन कैसा होता है? ऑप्टिकली इनएक्टिव होता है। All amino acid except glycine are optically active, glycine को छोड़ करके बाकी सारे ऑप्टिकली एक्टिव होते हैं। ये स्टेटमेंट सही है, तो आपका आंसर क्या चला गया बेटा? फोर्थ चला गया। बात समझ में आ गई? हाँ, ये देखें बेटा 191, which of the following is not correctly presented. आपको पॉलीमर्स की स्ट्रक्चर दी हुई है और पॉलीमर का नेम दिया, आपको देखना है कौन सी पॉलीमर स्ट्रक्चर आपको इनकरेक्ट दी हुई है। तो पहले देखो आप नाइलॉन सिक्स सिक्स की बात करें, नाइलॉन सिक्स सिक्स की बात करें बेटा, क्या ये स्ट्रक्चर नाइलॉन सिक्स सिक्स की सही है? बिल्कुल सही है। टेफ्लॉन की स्ट्रक्चर सही है, बिल्कुल सही है। टेरिलीन की बात करें, ये भी सही दिया हुआ है। नियोप्रीन गलत है बेटा। क्यों गलत है? क्योंकि आपको इसका पॉलीमराइजेशन करेंगे तो कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर मिलेगा बेटा। ये होता है आपके पास नियोप्रीन। बात समझ में आ रही है? ये आपके पास क्या है? नियोप्रीन है। तो ये करेक्ट स्ट्रक्चर है। अब आप देख लें इसके अंदर क्या मिस्टेक आ रही है। ये एक सी एस थ्री क्या दिया हुआ है? एक्स्ट्रा दिया हुआ है। आपसे पूछा है is not correctly presented, सही रूप में प्रस्तुत नहीं की गई है, ये आपसे पूछा है। तो आपका आंसर क्या जाएगा? फोर्थ जाएगा। ठीक है, आगे चले बेटा।
क्लोरैम्फेनिकॉल, क्लोरैम्फेनिकॉल क्या है? एंटीबायोटिक है। एंटीबायोटिक में कुछ एंटीबायोटिक जो है ब्रॉड स्पेक्ट्रम होती हैं, जो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों तरह के बैक्टीरिया टेस्ट देती हैं, और एक होती है नैरो स्पेक्ट्रम जो या तो ग्राम पॉजिटिव टेस्ट देती है या ग्राम नेगेटिव टेस्ट देती है। आपसे पूछा है यहां पर क्लोरैम्फेनिकॉल क्या है? एंटीबायोटिक है और ब्रॉड स्पेक्ट्रम भी है, यही करेक्ट हो जाएगा। क्लोरैम्फेनिकॉल एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट नहीं होता, एंटी फर्टिलिटी ड्रग नहीं है, एंटी हिस्टामिनिक ड्रग नहीं है, कौन सा है? एंटीबायोटिक, ब्रॉड स्पेक्ट्रम। आंसर आ गया सेकंड, ठीक है।
ओके, ये एक सरफेस केमिस्ट्री का है question. Adsorbed hydrogen by palladium is known as occluded. Occluded, ठीक है। होता क्या है कि जैसे पैलेडियम ऐसे है ना, ठीक है, हाइड्रोजन क्या करता है, वो जाके इसके इंटरस्टिशियल साइट में बैठ जाता है। इस प्रोसेस को ऑक्लूडेड बोला जाता है। हाइड्रोजन चैप्टर में दिया हुआ है वैसे इनऑर्गेनिक में। नेक्स्ट, हाँ, which of the following electrolyte is least effective, least है in flocculation of ferric hydro. Ferric hydroxide क्या होता है? पॉजिटिवली चार्ज्ड, चार्ज्ड सॉल्ट। तो इसको कोएगुलेट कौन करेगा? नेगेटिव। अब लीस्ट बोला है तो वो नेगेटिव लेना है जिस पर चार्ज क्या हो, कम हो, हार्डी शुल्ज लॉ के अकॉर्डिंग। अब इस पर देखोगे नेगेटिव कितना आएगा, 3, इस पर आएगा 2, इस पर आएगा माइनस वन, इस पर कितना आएगा माइनस टू, ठीक है। तो लीस्ट इफेक्टिव कौन होगा? सबसे ज्यादा इफेक्टिव तो ये होगा, और जिस पर चार्ज वैलेंसी कम होती है वो लीस्ट इफेक्टिव होगा। तो पॉजिटिवली चार्ज था नेगेटिव, वो नेगेटिव लेना है जिस पर क्या हो, वैलेंसी उसकी क्या हो, कम हो, वही लीस्ट इफेक्टिव होगा। तो आंसर कौन सा जाएगा हमारा? Third, Hardy Schulze law. During discharge of lead storage cell the density of sulphuric acid, तो डिस्चार्ज में क्या होता है, Pb plus PbO2 plus H two S O four, ये क्या बनाएगा, PbSO4 plus H two O. धीरे धीरे ये क्या होगा, डिस्चार्ज होगा, तो ये यूज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और यूज हो रहा है तो धीरे धीरे इसका डेंसिटी क्या होगा, डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है।
हाँ, ये प्राइमरी एंड सेकेंडरी वैलेंसी आपको ये बतानी है। प्राइमरी वैलेंसी तो ऑक्सीडेशन स्टेट के इक्वल होती है, तो प्राइमरी ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री, तो प्राइमरी वैलेंसी तो होगी थ्री, ये आ गया। Secondary valency number of ligand count कर लोगे या कोऑर्डिनेशन नंबर देख लो, तो इसकी कोऑर्डिनेशन नंबर कितनी आ रही है, सिक्स, तो सेकेंडरी वैलेंसी हो जाएगी सिक्स। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, fourth.
The activation energy of reaction is zero. तो आप द रेट कांस्टेंट, तो आप जानते हैं आरहेनियस इक्वेशन क्या होता है, K equal to A E power minus E A by R T.
ये जीरो हो गया तो ये हो गया वन, तो के किसके बराबर हो गया, ए के बराबर। और इसको क्या बोलते हैं, फ्रीक्वेंसी फैक्टर, आरहेनियस फैक्टर, जो टेम्परेचर पे डिपेंड नहीं करता है, तो इंडिपेंडेंट ऑन टेम्परेचर। के किसके बराबर हो गया, ए के बराबर, और ए क्या है, टेम्परेचर इंडिपेंडेंट। तो आंसर कौन सा चला जाएगा अपना, फोर्थ।
198 क्वेश्चन देखें, which is invalid name of the following compound. 1 2 3, 2 methyl propane nitrile, 2 methyl, ये तो क्या है, करेक्ट नेम दिया हुआ है, ये करेक्ट है। आइसोब्यूटाइल साइनाइड, आइसोब्यूटाइल साइनाइड ना, आइसोब्यूटाइल साइनाइड की स्ट्रक्चर ऐसी होती है बेटा, ये हो गया आइसोब्यूटाइल और ये हो गया साइनाइड, ये स्ट्रक्चर इसकी होती है बेटा। तो इसका आपसे पूछा था इनवैलिड, अमान्य, तो आंसर क्या चला जाएगा, सेकंड चला जाएगा। आइसोब्यूटाइल साइनाइड नहीं है, आइसोब्यूटारोनाइट्राइल ये सही है कॉमन नेम। आइसोप्रोपाइल साइनाइड, ये देखो ये ग्रुप कौन सा है बेटा, ये ग्रुप कौन सा है, आइसोप्रोपाइल ग्रुप है, तो इसका नाम आप आइसोप्रोपाइल साइनाइड भी कह सकते हैं। तो ये भी करेक्ट नेम है, ये भी करेक्ट है, तो ये फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ तो वैलिड नेम है, जबकि सेकंड कैसा है, इनवैलिड है। आइसोब्यूटाइल साइनाइड का ऐसा स्ट्रक्चर होता है, अच्छे से देख लो, ठीक है। Total number of stereoisomers of ketohexose, ketohexose कुछ इस फॉर्म में एग्जिस्ट करता है बेटा, इसको बोलते हैं कीटोहेक्सोज, ठीक है। अब इसमें ये भी कायरल सेंटर है, ये भी कायरल सेंटर है, ये भी कायरल सेंटर है, तो आपके पास n की वैल्यू कितनी आ गई, 3। तो total number of stereoisomer क्या रहेंगे, 2 raise to power 3 means 8। Answer first आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पेयर ऑफ फंक्शनल आइसोमर, देखें आप इसमें 1 2 3 4 5, 1 2 3 4 5, तो ये फंक्शनल आइसोमर नहीं है, ये क्या है, पीआई है, पोजीशन आइसोमर्स हैं। आपसे पूछा है फंक्शनल आइसोमर। सेकंड की बात करें, 1 2 3 4, 1 2 3 4, ये तो आइसोमर्स ही नहीं है, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला चेंज हो गया, आइसोमर नहीं है। 1 2 3 4, 1 2 3 4, ये आपके पास आंसर आ जाएगा, क्योंकि इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप है बेटा, ईस्टर, और इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप है, एसिड। तो आंसर क्या जा रहा है, थर्ड जा रहा है। इसमें देखें क्या है, 1 2 3 4, 1 2 3 4, तो इन दोनों को क्या कहेंगे, मेटामर।
ये मेटामर्स हैं। तो आपसे क्या पूछा था? क्रियात्मक समावयवी, फंक्शनल आइसोमर। आंसर क्या चला गया बेटा आपके पास? थर्ड आंसर चला गया। ठीक है, मैं उम्मीद करता हूं कि आपके जो डाउट्स हैं वो क्लियर हो गए होंगे। लगे रहे बेटा, इम्तिहान की घड़ी आ रही है, अपने जोश को, अपने जुनून को बनाए रखें, तभी आप अच्छे से कामयाब हो पाएंगे। Thank you. जय CLC.